नमस्कार साथी, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। SSC CGL tier 1 result 2022 को लेकर यहाँ पर सभी के मन में डाउट है और मैं आज की वीडियो में आपको रिजल्ट कैसे देखना है ये आज की वीडियो में आपको बताऊंगा। तो फटाफट से इस वीडियो को एंड तक देखना, क्योंकि आप वीडियो को एंड तक देखते रहोगे तभी आपको कुछ कंक्लूजन मिलेगा। उससे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि SSC CGL 2021 का जो हमने यहाँ पर जो निकाला था कि क्या डेट हो सकती है जो 2022 में अपना जो रिजल्ट को लेकर, तो 2021 पे के बेस्ड पर हमने जो डेट निकाली थी वो मैं बता देता हूँ। सबसे पहले नोटिफिकेशन अपना आया था 21 को और यहाँ पर एग्जाम डेट थी 11 अप्रैल से 21 अप्रैल, 10 दिन के अपने एग्जाम चले थे 2021 में। वहीं मैं बात करूँ आंसर की इन्होंने 11 दिन बाद दे दी थी अपन को और रिजल्ट इन्होंने जुलाई मतलब 2 महीने बाद इन्होंने रिलीज़ कर दिया। अब इसी बेस्ड पर आपको 2022 का रिजल्ट का बता देता हूँ। एग्जाम डेट अपने 1 दिसंबर से लेकर इन्होंने 13 दिसंबर के बीच कंडक्ट कराए, मतलब 13 दिन अपने एग्जाम चले, 12 या 13 दिन अपने एग्जाम चले। आंसर की मैं वही बात करूँ तो इन्होंने 17 दिसंबर 2022 मतलब 4 दिन बाद इन्होंने आंसर की दे दी। अब इन्होंने 4 दिन बाद अपने को आंसर की दे दी तो कितने 17 दिसंबर, अपन इसमें डेढ़ महीने अगर अपन इसमें ऐड कर कर चलते, डेढ़ मंथ अगर अपन प्लस कर कर चलते तो अपन कितने पर पहुँच रहे, जनवरी के एंड में पहुँच रहे, जनवरी के एंड में अपन पहुँच रहे। अब वही मैं आपको बता दूँ कि इस बात में कितनी सच्चाई है रिजल्ट को, सबसे पहले मैं आपको रिजल्ट बता देता हूँ। <clears throat> तो यहाँ पर हूँ मैं अभी गूगल पर और सिंपल यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है, यहाँ पर एग्ज़ाम सरकारी रिजल्ट डॉट इन्फो, ये जो ऊपर ही ऊपर साइट आ रही है जो मैंने लिखा है, इसको आपको सिंपल यहाँ पर सर्च कर लेना है। जैसे आप इसको सर्च करते हो इसका इंटरफेस कुछ ऐसा आता है। फर्स्ट ऑफ ऑल जो साइट रहती है आपको सिंपल इस पर टच कर देना है। जिसे आप टच करोगे तो यहाँ पर आप जो सर्च बार का ऑप्शन है आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर सर्च भी कर सकते हो SSC CGL tier 1। वहीं यहाँ थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल कर कर भी आप जा सकते हो। वहीं यहाँ पर रिजल्ट सेक्शन में आप देख सकते हो, यहाँ पर रिजल्ट सेक्शन है और वहीं थोड़ा सा स्क्रॉल करोगे तो आपको यहाँ पर SSC CGL tier 1 result 2022 new लिखा रहेगा। सिंपली आपको इस पर टच कर देना है। जैसे आप यहाँ पर टच करोगे थोड़ा सा आपको नीचे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करोगे तो आप देख सकते हो कि पूरा यहाँ पर लिखा गया है। यहाँ पर लिखा गया है कि एप्लीकेशन स्टेटस 17 दिसंबर था, टीयर 1 का एग्जाम डेट इतना था, आंसर की इन्होंने 17 दिसंबर मात्र प्लस 4 दिन बाद रिलीज़ कर दी। वहीं एग्जाम रिजल्ट जनवरी इन्होंने बताया है। वहीं मैं थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करता हूं तो आप देख सकते हो कि पूरा लिखा है। वहीं थोड़ा सा और नीचे स्क्रॉल करता हूं तो CGL tier 1 result link, यहाँ पर लिंक एक्टिवेट सून लिखा है, तो लिंक एक्टिवेट जल्दी हो सकती है। अब मैं आपको बता दूं कि कब तक हो सकती है ये भी जान ही लीजिए। तो भाई मैं बात करूँ तो अभी अपनी चल रही है 26 जनवरी, आज है अपनी 26 जनवरी। अब मैं बात करूँ तो जो अपना मुताबिक जो डेट जो एग्ज़ाम आना है वो लास्ट जनवरी के एंड में आना है। जनवरी के जो लास्ट वीक में उसमें अपना जो रिजल्ट है वो अनाउंस्ड हो जाएगा। तो उसी बेस्ड पर मैं आपको बता दूं कि आज है 26 जनवरी, तो अपना एक जो रिजल्ट है वो 31 जनवरी के बीच में कभी भी अनाउंस्ड हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर जो साइड ने भी अपने को लास्ट में बताया है और हमारा जो मुताबिक है उसके मुताबिक भी जो रिजल्ट है वो जनवरी के लास्ट में 26 से 31 दिसंबर जनवरी के बीच में कभी भी अपना जो रिजल्ट है वो अनाउंस्ड हो, हो, हो सकता है। तो पल पल के अपडेट के लिए आप हमारे चैनल से जुड़े रहिए, क्योंकि SSC सीजीएल के रिगार्डिंग आपको पल पल की अपडेट हम आपको प्रोवाइड कराते रहते हैं। तो फटाफट से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जैसे ही रिजल्ट आता है तो सबसे पहले यही चैनल प्रोवाइड करेगा। फटाफट से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। मिलते हैं किसी न्यू वीडियो में न्यू अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।